हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से बिल्कुल नए तरीके का बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और हेल्दी नाश्ता। ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। यदि आपको पास्ता खाना पसंद है तो ये recipe आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली। तो आज हम बनाने जा रहे हैं gehun ke aate ka pasta, जो बहुत टेस्टी बनता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर एक बोल लेंगे और इस बोल में लेंगे यहाँ पर एक कप गेहूँ का आटा। तो मैं यहाँ पर ये जो नाश्ता बनाने जा रही हूँ गेहूँ के आटे से बनाऊँगी, जो बहुत टेस्टी बनेगा और इसे आप कभी भी बना के खा सकते हैं। थोड़ा सा ऐड करना है यहाँ पर नमक और अच्छे से आटे में मिक्स कर लेना है। इसमें आपको कोई भी मोयन का इस्तेमाल नहीं करना, बस सिंपल आटे में नमक डाल करके पानी ऐड करके यहाँ पर आटे को रेडी कर लेना है। तो यहाँ पर अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ यहाँ पर पानी, थोड़ा थोड़ा करके आपको यहाँ पर पानी ऐड करना है और इसका यहाँ पर थोड़ा सा टाइट एक डो बनाकर तैयार कर लीजिएगा। जैसे फिर आप ये पूड़ी के लिए डो तैयार करते हैं वैसे ही डो आप इसके लिए तैयार कर लीजिए। देखिए तो यहाँ पर हमारा डो बिल्कुल तैयार हो चुका है इस तरीके से। तो अब इसे क्या करेंगे, इसे ढक करके थोड़ी देर के लिए हम इसे रख देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। तो बस मैंने इसे पाँच मिनट के लिए रखा था और हमारा जो डो है बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसका बनाते हैं नाश्ता। तो यहाँ पर हम एक बड़ी सी लोई इसकी कट कर लेते हैं, ये देखिए। और देखिए मैंने यहाँ पे एक बड़ी सी लोई इसकी कट कर ली है। चलिए अब हम इसे बेलते हैं। तो यहाँ पर आप क्या करना है, आपको थोड़ा सा यहाँ पर सूखा आटा लगाना है। इससे क्या होगा, बेलते समय बिल्कुल भी यानी कि बेलन में चिपकेगा नहीं। और बस इस तरीके से अच्छे से हम इसे बढ़िया सा बेल लेते हैं, ये देखिए। तो फ्रेंड जो ये recipe है आप इसे कभी भी बना के खा सकते हैं, या फिर आप इसे जब कभी आपको बच्चों के लंच टिफिन बॉक्स के लिए कुछ समझ में ना आए कैसा क्या दिया जाए, तो ये recipe आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो देखिए मैंने इसे बेल लिया। बेलने के बाद ऐसे छोटा सा मैंने यहाँ पर एक ढक्कन लिया है और इस तरीके से मैं इसे कट कर रही हूँ। आप यहाँ पर कोई भी छोटा सा कुकी कटर भी ऐसे ले सकते हैं। और देखिए मैंने इसे इस तरीके से कट कर लिया। ये देखिए एकदम छोटे छोटे से ये टिक्की जैसे कट चुके हैं। अब करना क्या है फ्रेंड, अब इस तरीके से मैं यहाँ पर नाश्ते को डिज़ाइन कर रही हूँ। ये देखिए पहले दोनों और कॉर्नर को लेना है इस तरीके से और इसे ऐसे फोल्ड करना है, ये देखिए, और फिर से इसे ऐसे प्रेस करना है। तो इस तरीके से कुछ अच्छी सी डिज़ाइन बन जाएगी। ये बहुत ज़्यादा इजी है, आप इसे कभी भी बना के खा सकते हैं। तो जब कभी आपको दाल ढोकली खाने का मन हो तो आप इस तरीके से ये ऐसे डिज़ाइन करके इसकी दाल ढोकली भी बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा इजी है और देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। तो देखिए यहाँ पर हम सभी को ऐसे बना करके तैयार कर लेते। एक मैं आपको और भी बना करके दिखाती हूँ। बहुत ज़्यादा सिंपल है, इसे ज़्यादा पतला बिल्कुल भी नहीं रखना है, थोड़ी सी थिकनेस ज़्यादा रखिएगा नहीं, क्योंकि हम इसे बॉईल करेंगे और ज़्यादा पतला रहेगा तो ये पानी में गल जाएगा।
तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे बेल लिया और इसे मैंने अच्छे से कट कर लिया है। अब हम इसे फिर से एक बार मैं आपको और भी बना के दिखाती हूँ। देखिए ऐसे आपको बनाना है, बहुत ही ईजी है और आप इसे मिनटों में बना के तैयार कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे बना के तैयार कर लिया है। चलिए इसे बॉईल करते हैं। इसके लिए यहाँ पर कढ़ाई में पहले से पानी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और मैंने इसमें एक चम्मच ऑयल डाल दिया है। और यहाँ पर आपको पीसेस तभी डालने हैं जब बढ़िया सा पानी में उबाल आने लगे। अगर पानी में उबाल नहीं आएगा और आप यहाँ पे पीसेस डाल देंगे तो क्या होगा, पीसेस कढ़ाई के तले में चिपक जाएगा और आपका ये नाश्ता बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा। जब पानी में अच्छे से उबाल आते रहे तो आप यहाँ पर नाश्ते ये पीसेस डाल दीजिएगा पास्ते की। देखिए जैसे डालते जाएंगे अच्छे से उबाल आ करके पानी के ऊपर तैरने लगेगा। तो बस इसे आपको कम से कम सात से आठ मिनट तक बढ़िया सा पानी में उबालना है। जब ये बढ़िया सा उबल जाएगा यानी कि पक जाएगा तो ये हल्के से इसके पीसेस टाइट हो जाते हैं। तो ये बिल्कुल अच्छे से उबल चुके हैं। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो किसी भी जाली वाली थाली फिर किसी में भी आप इसे निकाल सकते हैं छान करके। और निकालने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए रख दीजिएगा ठंडा होने के लिए। जब अच्छे से ठंडा हो जाता है तो ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। ये पीसेस आपस में बिल्कुल चिपकेंगे नहीं क्योंकि हमने यहाँ पर ऑयल का इस्तेमाल किया है। और बस ये देखिए बढ़िया सा बॉयल हो चुका है। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। चलिए अब हम बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पर हम कढ़ाई में डालेंगे यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें डालूंगी बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे, भुनेंगे। तो देखिए यहाँ पर प्याज पे हल्का सा गोल्डन कलर आ चुका है, ये देखिए। तो बस इसी स्टेज पे हम यहाँ पर कुछ और भी वेजिटेबल ऐड करेंगे, जिसमें मैंने बारीक कट यहाँ पर कटी हुई हरी मिर्च ली है, बारीक कटी हुई गाजर और साथ ही बारीक कटी हुई यहाँ पर शिमला मिर्च ऐड करेंगे। इन सारी सब्जियों को डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, इसे हल्का सा फ्राई करेंगे। सब्जियों को ज़्यादा पकाना बिल्कुल नहीं, क्रंची रहेंगे तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा नाश्ते में। बारीक कटे हुए इसमें मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर ऐड कर दिया है, इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक जाएगा, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। इन मसालों को डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, मसालों को हल्का सा भूनेंगे। अगर आप यहाँ पर मसाले नहीं डालना चाहते हो आप यहाँ पर मैगी मसाला भी एक पैकेट डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर सॉस डाला, जिसमें मैंने यहाँ पर पिज़्ज़ा सॉस, टमाटो केचप और थोड़ा सा चिली सॉस का इस्तेमाल किया। इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है नाश्ते में। अब मैं ये आटे का जो मैंने पास्ता बना करके रखा है, इस पास्ते को इसमें डाल देंगे और इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे, ताकि जो पास्ते में जो मसाले वो बढ़िया से इसमें कोट हो जाएं।
और देखिए बढ़िया सा मैंने इसे मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया ये पास्ता लग रहा है। और बस इसे हम क्या करेंगे, थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि जो भी मसाले का फ्लेवर है वो पास्ते में अच्छे से आ जाए। तो बस गैस का फ्लेम लो करके आपको इसे बस दो से तीन मिनट छोड़ देना है और इसके बाद इसमें बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती ऐड कर देना और बढ़िया सा इसको मिक्स कर लीजिएगा। और आप देख सकते हैं ये पास्ते का जो लुक है कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है और बहुत ज़्यादा ये फ्रेंड टेस्टी लगता है पास्ता। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा जब कभी आपको गेहूं के आटे से कुछ बना टेस्टी चटपटा खाने का मन हो तो ये recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिए। जिसे भी खिलाएंगे हर किसी को ये recipe बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। बहुत टेस्टी बनता है और kam Tel के साथ बनके तैयार होता है। तो फ्रेंड recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं ऐसी कोई भी कोई टेस्टी यम्मी नई recipe के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड बाय बाय।